अरविंद केजरीवाल जी ने पंजाब के चीफ सेक्रेटरी को और पंजाब के पावर डिपार्टमेंट के अफसरों को दिल्ली में बुलाकर मीटिंग की, जो कि अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, संविधान के खिलाफ है, एक चुनी हुई सरकार है पंजाब की, पंजाब के मुख्यमंत्री हैं, पावर मिनिस्टर, इनमें से कोई भी मौजूद नहीं था इस मीटिंग में। किस कैपेसिटी में अरविंद केजरीवाल जी ने मीटिंग की? क्या अरविंद केजरीवाल अपने आप को सुपर सीएम समझते हैं या ये साबित करना चाहते हैं कि पंजाब के चुने हुए बानवे के बानवे एमएल जो हैं, एमएलए, वो नालायक हैं, वो किसी काबिल नहीं है, या पंजाब का चुने हुए मुख्यमंत्री भगवंत मान किसी काबिल नहीं है, वो नालायक है? ये असंवैधानिक के साथ साथ पंजाब की गैरत को भी ये बहुत बड़ा चैलेंज है, पंजाब की खुदमुख्तियारी को ये चैलेंज है। पंजाब के बहुत सारे टकराव हैं दिल्ली के साथ, चाहे वो पानियों को लेकर हो, एसवाईएल को लेकर हो। कल को ऐसे ही एक फैसला कर देंगे अरविंद केजरीवाल और भगवंत मान जी कहेंगे मुझे पता नहीं चला, दिल्ली में अफसरों ने फैसला कर दिया होगा। और आज इस मसले को 24 घंटे आने को हुए, कोई ना तो अरविंद केजरीवाल इस पर अभी तक बोले हैं, ना भगवंत मान बोले हैं, और पंजाब के एमएलए कह रहे हैं हमें पता ही नहीं। क्या ये पंजाब की सरकार इस तरह से चलेगी? पता ही नहीं। क्या ये दिल्ली मॉडल लागू करेंगे पंजाब के अंदर? ये कभी हो नहीं सकता। अरविंद केजरीवाल और भगवंत मान दोनों को माफी मांगनी चाहिए। अरविंद केजरीवाल जी ने पंजाब के चीफ सेक्रेटरी को और पंजाब के पावर डिपार्टमेंट के अफसरों को दिल्ली में बुलाकर मीटिंग की, जो कि अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, संविधान के खिलाफ है, एक चुनी हुई सरकार है पंजाब की, पंजाब के मुख्यमंत्री हैं, पावर मिनिस्टर, इनमें से कोई भी मौजूद नहीं था इस मीटिंग में। किस कैपेसिटी में अरविंद केजरीवाल जी ने मीटिंग की? क्या अरविंद केजरीवाल अपने आप को सुपर सीएम समझते हैं या ये साबित करना चाहते हैं कि पंजाब के चुने हुए बानवे के बानवे एमएल जो हैं, एमएलए, वो नालायक हैं, वो किसी काबिल नहीं है, या पंजाब का चुने हुए मुख्यमंत्री भगवंत मान किसी काबिल नहीं है, वो नालायक है? ये असंवैधानिक के साथ साथ पंजाब की गैरत को भी ये बहुत बड़ा चैलेंज है, पंजाब की खुदमुख्तियारी को ये चैलेंज है। पंजाब के बहुत सारे टकराव हैं दिल्ली के साथ, चाहे वो पानियों को लेकर हो, एसवाईएल को लेकर हो। कल को ऐसे ही एक फैसला कर देंगे अरविंद केजरीवाल और भगवंत मान जी कहेंगे मुझे पता नहीं चला, दिल्ली में अफसरों ने फैसला कर दिया होगा। और आज इस मसले को 24 घंटे आने को हुए, कोई ना तो अरविंद केजरीवाल इस पर अभी तक बोले हैं, ना भगवंत मान बोले हैं, और पंजाब के एमएलए कह रहे हैं हमें पता ही नहीं। क्या ये पंजाब की सरकार इस तरह से चलेगी? पता ही नहीं। क्या ये दिल्ली मॉडल लागू करेंगे पंजाब के अंदर? ये कभी हो नहीं सकता। अरविंद केजरीवाल और भगवंत मान दोनों को माफी मांगनी चाहिए।